गर्मी का कहर ऐसा है कि इसने कोरोना काल की याद दिला दी है गर्मी का सितम ऐसा है कि मरने के बाद भी वेटिंग है जी हाँ कोरोना काल में आपको याद होगा कि एक ऐसा समय आया था जब दास संसकार के लिए शवो को इंतिजार करना पड़ रहा था और ये राजधानी दिल दिल्ली में एक बार फिर से हो रहा है, पूरी खबर डीटेल में इस वीडियो के जरीय में आपको दूँगी, इसलिए वीडियो को आप पूरा देखेगा, और News 18 इंडिया के हमारे YouTube चैनल को अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है, तो हमारे चैनल को सबसे पहल तोड़ती भी दिख रही है, तापमान जो है, वो उपर की तरफ बढ़ रहा है, और लोगों को इस बीच में जल संकट से, बिजली संकट से तो गुजरना पढ़ी रहा है, लेकिन इस बीच आपको ये जानकर हैरानी होगी, कि गर्मी की वज़े से, लू लगने की वज़े स कई लोगों की जान चली गई है, और राजधानी दिल्ली में अभी जो आलम है, वो काफी डरावना है, जो हम निगम बोध की अगर हम बात कर लें, तो यहाँ पर जो शवो का दासंसकार होता है, उनके लिए वेटिंग की लाइन हो चुकी है, जैसा कि कोरोना काल में आपको बनते होए दिख रहे हैं, और इस बार कोरोना इसकी वज़े नहीं है, इस बार वज़े गर्मी है, जी हाँ गर्मी इतनी ज्यादा है, हीट वेव की वज़े से लोगों की जान जा रही है, इस धूप में कई लोग बाहर निकलते हैं, काम करने के लिए, रोज मर्रा के जरू सप्रेल 2021 का ये आकड़ा है, जब 253 शवो का दाह संसकार जो है, वो निगम बोध घाट पर किया गया था, और अब दिल्ली से जो हैरान करने वाले आकड़े सामने आए हैं, इस गर्मी की वज़े से कितने लोगों की मौत हुई है, आप इसे समझिये, कि रात 12 बज़े तक क कैसे निपटा जाए, और उससे डेथ हो रही है, आप समझिये कि ये कितना ज्यादा चिंता का विशा है कि गर्मी की वज़े से लोगों की जान चा रही है, ग्लोबल वामिंग की हम हमेशा से बात करते हैं, लेकिन ये दिन अभी देखना पड़ रहा है, इसकी कलपना किसी नहीं की थी, और वेटिंग जा रहा है, आला कि कारणों की जाच है वो निगम बोद घाट पर इसकी एंट्री नहीं की जाती है, कि किस की जान किस वज़े से गई है, ये वहाँ पे इस तरह की कोई एंट्री तो ज़रूर नहीं होती, लेकिन जो जानकारी है उसके मुताबि भयंकर गर्मी की वज़े से इन सब की जान गई है जादतर लोगों की और निगम बोध घाट पर आलम ये है कि अभी भी वहाँ पर कतार लगी हुई है लंबी कतार है शबो के दान संसकार के लिए और कोरोना के बाद एक दिन में सबसे ज्यादा संसकार का ये आकड़ा मैं लेकिन कुछ और कारण भी जरूर होंगे कुछ डेथ के आकड़े जो सामने आए हैं उसके कारण कुछ और हो सकते हैं तो अभी तक अगर 2022 की मैं आपको बात बता हूं तो जून में 1570 शवों का दा संसकार का जो रिकॉर्ड है वो तूट सकता है जिस तरीके की गर्मी अभी पढ़ रही है अब इससे बचाव किस तरीके से हो क्या इस पर कदम उठाए जाने चाहिए सरकार को क्या स्टेप्स लेने चाहिए इस पर आपकी क्या राय है आप क्या सोचते हैं ये भी आप हमें कॉमें सेक्शन के जरीए बता सकते हैं इसके अलाबा गर्मी या किसी और ख झालबाए बता सकते हैं ये बता सकते हैं